हाय दोस्तों, आज के वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं मीडियाटेक की तरफ से आने वाला MediaTek Dimensity 810 के साथ मीडियाटेक की तरफ से ही आने वाला MediaTek Helio G96 का। तो देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। हमेशा की तरह ही शुरुआत करते हैं लॉन्च डेट से। MediaTek Dimensity 810 लॉन्च हुआ है 11 अगस्त 2021 को और MediaTek Helio G96 launch हुआ है 15 जुलाई 2021 को। तो लॉन्च डेट के हिसाब से दोनों प्रोसेसर ही लगभग लगभग एकदम लेटेस्ट प्रोसेसर ही है। सीपीयू फैब्रिकेशन प्रोसेस की बात करेंगे तो डायमेंसिटी 810 आता है 6 नैनोमीटर प्रोसेस के ऊपर, जिसको बनाया है टीएसएमसी ने, जहां पर MediaTek Helio G96 बना हुआ है 12 नैनोमीटर की फैब्रिकेशन प्रोसेस के ऊपर। तो यहाँ पर हम लोगों को तो पता ही है, जितना फैब्रिकेशन प्रोसेस कम होगा बैटरी उतनी कम ड्रेन होता है, प्रोसेसर हीट भी उतना कम होता है। तो यहाँ पर सीपीयू फैब्रिकेशन प्रोसेस के मामले में डायमेंसिटी 810 बेटर प्रोसेसर है। सीपीयू आर्किटेक्चर एंड कोर्स की बात करेंगे तो दोनों प्रोसेसर के साथ ही हम लोगों को 64 बिट का ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलता है। इसका मतलब है टास्क डिस्ट्रीब्यूशन और मल्टीटास्किंग के लिए दोनों प्रोसेसर पे ही 8 कोर मिलता है। तो सीपीयू आर्किटेक्चर एंड कोर्स के मामले में दोनों प्रोसेसर एक जैसा ही है। सीपीयू क्लॉक स्पीड के बारे में बात करेंगे तो डायमेंसिटी 810 आता है टू is to six का बिग लिटिल अप्रोच के साथ, जहाँ पर दो कोर आता है आर्म की तरफ से आने वाला आर्म कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स के ऊपर, जिसको क्लॉक किया गया है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर। बाकी का जो छः कोर मिलता है वो आता है आर्म की तरफ से आने वाला आर्म कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के ऊपर, जिसको क्लॉक किया गया है दो गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर। जहाँ पर MediaTek Helio G96 की बात करेंगे तो यहाँ पर दो कोर मिलता है आर्म की तरफ से आने वाला आर्म कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स के ऊपर, जिसको क्लॉक किया गया है 2.05 गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर। और बाकी का जो छः कोर मिलता है सिल्वर कोर, वो मिलता है आर्म की तरफ से ही आने वाला आर्म कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के ऊपर, जिसको क्लॉक किया गया है 2.0 गीगाहर्ट्ज़ के ऊपर। तो यहाँ पर सिल्वर सीपीयू तो दोनों प्रोसेसर का एक ही है, मगर जो प्राइमरी कोर है यानी कि गोल्ड सीपीयू जो है, यहाँ पर क्लॉक स्पीड का फ़र्क है। MediaTek Dimensity 810 पे मिलता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाला सीपीयू, जहाँ पर जी नाइन्टी सिक्स पे मिलता है 2.05 गीगाहर्ट्ज़। तो यहाँ पर सीपीयू क्लॉक स्पीड के मामले में डायमेंसिटी 810 बेटर प्रोसेसर है। अब आता है Graphics Processing Unit यानी कि जीपीयू के मामले में। MediaTek Dimensity 810 आता है आर्म की तरफ से आने वाला ARM Mali G fifty seven M C two G P U के साथ, जो कि एक Dual Core GPU है और जिसको बनाया गया है सेवन नैनोमीटर के ऊपर, और जिसको कितने पे क्लॉक किया गया है ये मीडियाटेक की तरफ से बताया नहीं गया है। मगर जहाँ पर जी नाइन्टी सिक्स का बात करेंगे तो ये आता है आर्म की तरफ से आने वाला ARM Mali G seventy six three E E M C four वाला जी पी यू, जो कि एक क्वाड कोर GPU है यानी कि चार कोर वाला जी पी यू है, जिसको बनाया गया है एट नैनोमीटर के ऊपर और जिसको क्लॉक किया गया है 900 मेगाहर्ट्ज़ के ऊपर। तो यहाँ पर जीपीयू के मामले में जी नाइन्टी सिक्स बेटर प्रोसेसर है, क्योंकि यहाँ पर जी सेवेंटी सिक्स वाला बेटर जीपीयू मिलता है। सिर्फ वही बात नहीं, यहाँ पर क्वाड कोर वाला जीपीयू मिलता है।
अब आते हैं कैमरा सपोर्ट पे। डुअल कैमरा पे MediaTek Dimensity 810 पे मिलता है 20 प्लस 16 मेगापिक्सल तक का कैमरा का सपोर्ट, जहां पर सिंगल कैमरा में हाईएस्ट 64 मेगापिक्सल तक का कैमरा का सपोर्ट दिया गया है। और सिर्फ वही बात नहीं, इस पर डुअल ISP भी मिलता है और ज़ीरो शटर डिले भी मिलता है। G96 की बात करेंगे तो यहाँ पर डुअल कैमरा में 24 प्लस 16 मेगापिक्सल तक का कैमरा का सपोर्ट मिलता है और सिंगल कैमरा में हाईएस्ट 108 मेगापिक्सल तक का कैमरा का सपोर्ट दिया गया है मैक्सिमम। और यहाँ पर EIS भी मिलता है ये प्रोसेसर के साथ और ज़ीरो शटर डिले का सपोर्ट भी इस प्रोसेसर के साथ मिलता है। तो कैमरा सपोर्ट के मामले में G96 better processor है। अब आते हैं वीडियो कैप्चर रेजोल्यूशन के मामले में। MediaTek Dimensity 810 के साथ हम लोगों को 4K पे अप टू 30 FPS तक का रिकॉर्डिंग का सपोर्ट मिलता है और फुल HD पे अप टू 60 FPS तक का रिकॉर्डिंग का सपोर्ट मिलता है। जहां पर G96 पे हम लोगों को 4K पे अप टू 30 FPS तक का ही सपोर्ट मिलता है, मगर यहाँ पर फुल HD पे अप टू 120 FPS तक का सपोर्ट मिलता है और HD video 720p वाला वो 240 FPS तक का सपोर्ट मिलता है। तो वीडियो कैप्चर रेजोल्यूशन के मामले में भी G96 better processor है। अब आते हैं मॉडेम सपोर्ट पे। तो यहाँ पर बहुत बड़ा डिफरेंस है क्योंकि Dimensity 810 एक 5G processor है और जहाँ पर MediaTek Helio G96 एक 4G processor है, मगर इन दोनों प्रोसेसर के साथ ही इंटीग्रेटेड मॉडेम मिलता है। Dimensity 810 पे 5G modem integrated मिलता है और G96 पे 4G modem integrated मिलता है। Dimensity 810 पे downloading speed up to 2.3 Gbps तक का मिलता है और uploading speed up to 600 Mbps में यानी कि 600 Mbps तक का सपोर्ट मिलता है। जहाँ पर G96 की बात करें तो डाउनलोड स्पीड यहाँ पर मिलता है 600 Mbps तक का हाईएस्ट और अपलोडिंग स्पीड अप टू डेढ़ सौ एम बी पी एस तक का मिलता है। तो मॉडेम सपोर्ट के मामले में कोई कंपटीशन ही नहीं है, यहाँ पर G96 से बहुत आगे निकल जाता है Dimensity 810। रैम सपोर्ट के मामले में दोनों प्रोसेसर पे ही dual channel L P D D R four X तक का ही रैम का सपोर्ट मिलता है, जहाँ पर Dimensity 810 पे अप टू ट्वेल्व जी बी यानी कि बारह जी बी तक का रैम का सपोर्ट दिया गया है, जहाँ पर रैम फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम मिलेगा 2133 मेगाहर्ट्ज़। जहाँ पर G96 की बात करें तो यहाँ पर अप टू दस जी बी तक का रैम का सपोर्ट मिलता है, मगर यहाँ पर भी रैम फ्रीक्वेंसी सेम ही है 2133 मेगाहर्ट्ज़। तो स्लाइटली बेटर है MediaTek Dimensity 810। Storage support की बात करेंगे तो दोनों प्रोसेसर के साथ ही E M M C five point one, U F S two point zero, U F S two point one and U F S two point two ये सारे स्टोरेज का ऑप्शन मिलता है। तो स्टोरेज सपोर्ट के मामले में दोनों प्रोसेसर एक जैसा ही है। डिस्प्ले सपोर्ट के मामले में बात करेंगे तो दोनों प्रोसेसर के साथ ही फुल एच डी प्लस तक का डिस्प्ले का सपोर्ट मिलता है मैक्सिमम, और दोनों प्रोसेसर पे ही अप टू 120 हर्ट्ज़ तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है। तो डिस्प्ले सपोर्ट और रिफ्रेश रेट के मामले में दोनों प्रोसेसर ही एक जैसा ही है। अब बेंचमार्क प्लेटफॉर्म की बात करेंगे तो एन टू टू पे MediaTek Dimensity 810 को मिला है तीन लाख पचास हज़ार तीन तीन सौ इक्यानवे point, three lakh fifty thousand three hundred and ninety one points, जहाँ पर MediaTek Helio G96 को मिला है three lakh five thousand seven hundred and twenty points. तो एंटूटू के हिसाब से MediaTek Dimensity 810 बेटर है। जहाँ पर गीक बेंच स्कोर्स की बात करेंगे तो गीक बेंच पे MediaTek Dimensity 810 को सिंगल कोर पे मिला है 620 पॉइंट से भी ज़्यादा, जहाँ पर मल्टी कोर पे मिला है 2000 पॉइंट से भी ज़्यादा। और MediaTek Helio G96 की बात करेंगे तो ये इसको सिंगल कोर पे मिलता है पाँच सौ पंद्रह पॉइंट और मल्टी कोर पे मिलता है सोलह सौ नब्बे पॉइंट। तो गीक बेंच के हिसाब से भी MediaTek Dimensity 810 better processor है। अब आते हैं कौन सा प्रोसेसर कौन सा डिपार्टमेंट पे बेटर है। तो फैब्रिकेशन प्रोसेस के मामले में डायमेंसिटी 810 बेटर है। यहाँ पर सिक्स नैनोमीटर का फैब्रिकेशन प्रोसेस मिलता है। सीपीयू पे यहाँ पर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक का पीक क्लॉक स्पीड मिलता है। जहाँ पर मॉडेम सपोर्ट के मामले में बात करें तो ये बहुत आगे निकल जाता है क्योंकि ये फाइव जी प्रोसेसर है और रैम सपोर्ट के मामले में भी स्लाइटली बेटर है। जी नाइन्टी सिक्स की बात करेंगे तो यहाँ पर पावरफुल जीपीयू मिलता है, कैमरा सपोर्ट थोड़ा सा बेटर है, वीडियो सपोर्ट थोड़ा सा बेटर है। तो यहाँ पर देखा जाए तो ओवरऑल पे हमारा विनर निकल के आता है MediaTek Dimensity 810 ओवरऑल पे। अगर आपका प्रेफरेंस अलग अलग हो कैमरा वीडियो तो बात अलग होता है। अब आते हैं कौन सा कौन सा फ़ोन पे ये प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा हम लोगों को। MediaTek Dimensity 810 देखने के लिए मिलेगा Realme 8s पे और जी नाइन्टी सिक्स देखने के लिए मिलेगा Realme 8i पे। दोनों के दोनों फ़ोन ही लॉन्च होने वाला है। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। बाय।